नमस्कार साथियों, Hindi netshala में आप सभी का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। आप सभी जानते हैं अपने इस चैनल पर हम हिंदी की उच्च स्तरीय प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। तो उसी क्रम में हम काव्य शास्त्र के अंतर्गत आज 101 नंबर प्रश्न से अपनी कक्षा का प्रारंभ करेंगे। आपकी जितनी भी पिछली परीक्षाएँ हुई हैं, नेट, असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा सहित भारतवर्ष के विभिन्न राज्यों में जो परीक्षाएँ आयोजित की जाती हैं, यह उन सब परीक्षाओं में अब तक पूछे हुए प्रश्नों का संकलन है। कुछ सरल और कुछ कठिन प्रश्न आपको इसमें देखने को मिलेंगे। तो आइए कल के अंतिम प्रश्न से शुरुआत करते हैं। मैं सुकुमारी नाथ बन जोगु, तुम ही उचित तप मो कहाँ भोगु। कौन सी शब्द शक्ति है? तो आप इसको एक बार पढ़ेंगे तो कुछ विशेष समझ में नहीं आएगा। जब तक आप इसमें शब्द शक्ति का पता नहीं चल सक, चला सकते तब तक इसका अर्थ समझ में न आए। तो कौन सी हो गई? आर्थी व्यंजना। अब आज का पहला प्रश्न देखते हैं। चलते चाकी देख के दिया कबीरा रोए, दो पाटन के बीच में साबुत बचा ना कोई। कौन सी शब्द शक्ति है? यूपी पीजीटी 2021 में पूछा हुआ था। इसके अंतर्गत व्यंजना शब्द शक्ति है। व्यंजना कौन सी होती है? शब्द के जिस व्यापार से मुख्य लक्ष्य अर्थ से भिन्न अर्थ प्रतीत होता हो उसे व्यंजना कहते हैं, या अन्यार्थ या विशेषार्थ का ज्ञान कराने वाले शब्द को व्यंजना शब्द शक्ति कहते हैं। अब 102 नंबर का प्रश्न देखेंगे। सगुण, एक सेकंड, सगुण अलंकारान सहित दोष रहित जो होए, शब्द अर्थ वारो कवित विविध कहत सब कोय। किस आचार्य ने यह परिभाषा दी है? तो आपका यूपी पीएससी का जो जीआईसी प्रवक्ता वाला 2021 का पेपर हुआ था उसमें पूछा गया था। सही उत्तर है चिंतामणि। आगे भी आपसे यह पूछे जा सकते हैं। पुनः देखिए, सगुण अलंकारण सहित, सगुण अलंकार से दोष रहित जो होए, शब्द अर्थ वारो कवित विविध कहत सब कोई। तो ये कहा है चिंतामणि ने। और कौन से ग्रंथ में कहा है? कवि कुल कल्पतरु में। कुलपति मिश्र, बाकी के ऑप्शन भी देख लेते हैं। कुलपति मिश्र कहते हैं दोष रहित और गण गुण सहित कछुक अलप अलंकार, शब्द अर्थ जो कवित है ताको करो विचार। भिखारी दास क्या कहते हैं? रस कविता को अंग भूषण है भूषण सकल, गुण स्वरूप और रंग दूषण करे करूपता। श्रीपति कहते हैं यद्यपि दोष बिनु गुण रहित अलंकार सौलीन, कविता वनिता छब नहीं रस बन तदपि प्रवीण। तो ये चारों जो प्रमुख आचार्य हैं इनके कथन हैं अलंकार से संबंधित, है ना।
आगे देखते हैं 103 नंबर। अब जैसा कि मैंने कहा कुछ का स्तर कठिन है, तो ये आपके यूपी वाले प्रश्नों से आज की कक्षा की प्रारंभ हमने किया है। पीजीटी में पूछा हुआ है, देखते हैं। मुख्यार्थ मुख्यार्थवादे तद्योगो रूढ़ि तथा प्रयोजनात् अन्यो अर्थो लक्ष्यते यत् सा लक्षणारोपितः क्रिया। इस कथन के आचार्य कौन है? मम्मट। मम्मट का कौन सा ग्रंथ है? काव्य प्रकाश। वो क्या कह रहे हैं कि जहां मुख्यार्थ में प्रयुक्त शब्दों के अर्थ के साथ अन्विति में व्यवधान हो, वहां रूढ़िगत अथवा विशेष प्रयोजन के प्रतिपादन के लिए मुख्यार्थ से संबंध किसी अन्य अर्थ की प्रतीति हो, उसे लक्ष्यार्थ कहते हैं। शब्द की वह शक्ति जिसमें रूढ़ी अथवा प्रयोजनवश शब्द का मुख्यार्थ बाधित होता है किंतु उसी से संबंध अन्य अर्थ प्रकाशित होता है, लक्षणा कहलाती है। कुंतक अभिधावादी थे और आनंदवर्धन ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक थे। महाकाव्य के लक्षणों के विषय में एक कथन असत्य है। तो यूपीटीजीटी 2021 में ये पूछा हुआ है। आप जो नए विद्यार्थी चैनल से जुड़े हैं उन्हें मैं बता दूं कि यूपीटीजीटी की अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है, यूपीपीजीटी की भी अलग से है, जहां पर आपको इनके पुराने प्रश्न पत्र क्रमबद्ध रूप से मिल जाएंगे। नेट की भी अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, आरपीएससी सहित भारतवर्ष की विभिन्न परीक्षाओं की अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, जहां से आप इन्हें चेक कर सकते हैं। महाकाव्य के लक्षणों के विषय में असत्य क्या है? इसमें सभी नाटक संधियां होती हैं, ये तो सही है, किंतु इसमें सभी रस प्रधान होते हैं, ऐसा बिल्कुल गलत है। कोई भी नाटक आप पढ़ोगे, कोई भी महाकाव्य पढ़ोगे, कोई भी आपका, तो उसमें एक या दो रस ही प्रधान होते हैं, सारे रस प्रधान नहीं हो सकते। कोई श्रृंगारिक रचना होती है और कोई वीर वीर गुणों से, जैसे होता है ना, कोई फिल्म एक्शन फिल्म होती है, कोई रोमांटिक फिल्म होती है, उसी तरीके से काव्य भी है। ये सर्गों में विभक्त होता है। इसमें आरंभ में देवादि को नमस्कार, आशीर्वाद या वस्तु निर्देश होता है। ये सभी चीजें बिल्कुल सही हैं। दूसरा नंबर का इसमें गलत है। टीजीटी 2021 को देते हैं। सबको जानत तुम्हें सारे जगत जहान, इस वाक्य में कौन सा काव्य दोष है? पुनरुक्ति। सारे जगत और जहान, है ना, सब, सारे जगत जहान, ये सब एक ही तो शब्द है। सब और सारे दो बार है, जगत जहान एक ही मतलब है। और भरत मुनि ने दस काव्य दोष माने हैं, वामन ने बीस, मम्मट ने तीन, विश्वनाथ ने सत्तर। सामान्यतः दोष तीन होते हैं, शब्द दोष, अर्थ दोष और रस दोष। किस शब्द शक्ति की प्रतीति सबसे पहले हुआ करती है, करती थी? तो यह है अभिधा। किस शब्द शक्ति की प्रतीति सबसे पहले हुआ करती थी? अभिधा। ये आपका फीमेल वाला सेकंड शिफ्ट के डी ट्रिपल एस बी के पेपर में पूछा हुआ है। नीचे दिए गए वाक्य में कौन सी शब्द शक्ति है?
सूर्य अस्त हो गया तो व्यंजना है। सूर्य अस्त हो जाने का मतलब है किसी का भी जो कोई बहुत ना किसी चीज़ का क्षय हो जाना। कहते हैं ना, अब तो तुम्हारा फलाने व्यक्ति का तो सूरज अस्त हो गया, यानी या तो वो स्वर्ग सिधार गया या उसकी कीर्ति धूमिल हो गई, उसका समय चला गया। वह तोड़ती पत्थर देखा उसे मैंने इलाहाबाद के पथ पर। कौन सी शब्द शक्ति है? अभिधा शब्द शक्ति है। साक्षात सांकेतिक अर्थ को प्रकट करने वाली है। अभिधा शब्द शक्ति के तीन भेद होते हैं, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। ठीक है तो जी ट्रिपल एस बी वाले भी आ गए, आपके T G T P G T के भी इसमें आ रहे हैं यूपी पीजीटी वाले टीजीटी वाले भी प्रश्न आ रहे हैं। काफ़ी अच्छा यह संकलन है और पूरी प्लेलिस्ट मैं इसकी बना दूँगी, आपको पुस्तक खरीदने की आवश्यकता नहीं है। जब भी आपको समय मिले बस अपना फ़ोन ऑन किया और ये पुस्तक आप, आपने यहाँ से पढ़ ली। नाट्यशास्त्र के रचयिता कौन है सभी जानते हैं, भरत मुनि है और समय है इनका द्वितीय शताब्दी। उत्पत्तिवाद और आरोपवाद भट्ट लोल्लट। अब इसको मैं व्याख्यायित नहीं करूंगी, पहले दूसरे वीडियो जो ये हमारा तीसरा चौथा प्रैक्टिस सेट है, पहले दूसरे जो प्रैक्टिस सेट है खूब अच्छे से व्याख्या कर दी है, तो बार बार एक ही चीज़ पे अपना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, आराम से आप बता देंगे। भट्ट लोल्लट याद भी ट्रिक भी मैंने आपको बताई है, बाकी कुछ रह जाएगा तो जब नोट्स करवाऊंगी उसमें बता दूंगी, ठीक है। महाकाव्य के संबंध में दिए गए कथनों में असत्य कथन कौन सा है? महाकाव्य में श्रृंगार, वीर और शांत में से कोई एक रस प्रधान होना चाहिए। हाँ, अभी पढ़ा था ना हमने कि एक या दो रस प्रधान होते हैं। संपूर्ण महाकाव्य में आदि से अंत तक एक ही छंद का प्रयोग होना चाहिए, कोई जरूरी नहीं है। एक ही चीज की बाउंडेशन महाकाव्य में नहीं हो सकती। महाकाव्य का नायक धीरोदात्त और कुलीन होना चाहिए। महाकाव्य की कथा आठ सर्गों में व्यवस्थित होनी चाहिए। अब यह कोई जरूरी नहीं है कि आठ सर्ग हों, ठीक है, अब ये भी जरूरी नहीं है, हो सकता है इसमें मिसप्रिंट हो, ये दोनों ही गलत है। आठ सर्गों में हो ऐसा कोई जरूरी नहीं है। कुंतक ने वक्रोक्ति के कितने भेद व उपभेद माने हैं? तो कुंतक ने वक्रोक्ति के छह भेद और इकतालीस उपभेद माने हैं, ठीक है। और काव्य की आत्मा कहा है इन्होंने, वक्रोक्ति जीवितम इनका ग्रंथ है जो <coughs> सॉरी जो हमें आधा ही मिलता है। छह भेद कौन कौन से? वर्ण विन्यास वक्रता, पद पूर्वार्ध वक्रता, पद परार्ध वक्रता, वाक्य वक्रता, प्रकरण वक्रता और प्रबंध वक्रता।
केवल मनोरंजन ही कवि का न कवि का कर्म होना चाहिए। मैथिली शरण गुप्त की ये पंक्तियाँ हैं। भारत भारती 1912 में लिखी थी और महात्मा गांधी ने इन्हें राष्ट्रकवि की उपाधि प्रदान की है। ये डी ट्रिपल एस बी के क्वेश्चन है और भारत भारती बहुत ही अच्छी पुस्तक है और आप सभी जानते हैं कि हमारा इस चैनल के अलावा पुस्तकों के लिए एक चैनल है हिंदी बुकशाला, जो इसी का दूसरा भाग है। अभी तक आपने नहीं देखा हो तो ज़रूर देखिएगा, वहाँ पर आपको भारत भारती सहित अन्य रचनाएँ भी मिल जाएँगी। धीरे धीरे करके हम सभी किताबें वहाँ पर क्रमबद्ध रूप से पढ़ते रहते हैं, ठीक है। जैसे समय मिल रहा है, जैसे एक किताब पूरी होती है दूसरी हम प्रारंभ कर देते हैं। बहुत सारे नाटक, उपन्यास, निबंध, कहानियाँ हम पढ़ चुके हैं। अब देखते हैं जिस रचना में वाचक विशेष और वाच्य विशेष अपने अभिधेय अर्थ यानी अभिधा अर्थ जो होता है प्रारंभिक अर्थ का को गौण बनाकर काव्यार्थ व्यक्त करते हैं, वह ध्वनि क्या कहलाती है? सॉरी, वह ध्वनि कहलाती है। ध्वनि के संबंध में ये तो ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? आनंदवर्धन। तो ज्यादा नहीं लगाना है, ध्वनि से संबंधित है तो आनंदवर्धन ही होंगे। शब्द की जिस शक्ति के कारण किसी शब्द का साधारण तथा प्रचलित या मुख्य अर्थ समझा जाता है उसे क्या कहते हैं? अभिधा शब्द शक्ति। ये बहुत बार पूछा हुआ है, नेट में भी पूछा है, डी ट्रिपल एस बी में भी पूछा हुआ है। शब्द की जिस शक्ति के कारण किसी शब्द का साधारण तथा प्रचलित या मुख्य अर्थ समझा जाता है उसे अभिधा शब्द शक्ति कहते हैं। जहां न वाच्यार्थ काम करे और न लक्ष्यार्थ, जहां न वाच्यार्थ काम करे न लक्ष्यार्थ, अर्थात जहां शब्द का ना तो लोक प्रसिद्ध अर्थ काम करे और ना ही तत्व संबंधी विशेष अर्थ, वहां कौन सी शब्द शक्ति होती है? तो वहां व्यंजना शब्द शक्ति होती है, जहां कोई तीसरा ही अर्थ निकल कर आए। किस आचार्य ने दृष्ट और अदृष्ट को काव्य प्रयोजन माना है? किस आचार्य ने दृष्ट और अदृष्ट को काव्य प्रयोजन माना है? तो ये वामन ने माना है। अब ये सब जब हम व्याख्यायित रूप से पढ़ेंगे ना, उसमें आपको काव्यशास्त्र में करवाएँगे। वामन ने दृष्ट और अदृष्ट को काव्य प्रयोजन माना है, जबकि आचार्य कुंतक ने चतुर्वर्ग फल को माना है। चतुर्वर्ग फल में प्राप्ति, व्यवहार गान, परम आह्लाद को, दंडी ने ज्ञान एवं यश को, रुद्रट ने धर्म कीर्ति, अन, अनर्थोपयश अर्थ एवं सुख प्राप्ति को काव्य का प्रयोजन माना है। काव्य प्रयोजन का तात्पर्य काव्य रचना का उद्देश्य, अर्थात काव्य रचना किस उद्देश्य से की जानी चाहिए। अब इनको सुमेलित करना है।
तो इनमें दोष के हिसाब से तो ये हरियाणा की टीजीटी 2020 में पूछा हुआ प्रश्न है, कृपा दृष्टि हो जाए तो बन जाए सब काम। तो इसमें कौन सा दोष है? तो इसमें न्यून पदत्व दोष है है ना। कुछ आपकी कृपा दृष्टि हो जाए तो मेरे सब काम बन जाए, ऐसा कुछ होना चाहिए था। लपटी पुष्प पराग रज सनी स्वेद मकरंद, अधिक पदत्व क्योंकि रज मकरंद ये सब एक ही, पराग रज मकरंद तीनों एक ही हैं, तो अधिक पदत्व यानी एक अधिक पद का यूज है। विश्व में मिलते नहीं हैं वीर भीम समान के, अक्रमत्व दोष है, है ना। ये तो पढ़ के ही पता चला, विश्व में मिलते नहीं हैं वीर भीम के समान। नृप मोह को हय दीजिए अथवा मत गजेंद्र, दुष्क्रमत्व दोष है। नृप मुझको है दीजिए अथवा मत गजेंद्र। जहां शास्त्र एवं लोक मान्यता के अनुसार दो का क्रम नहीं हो वहां दुष्क्रमत्व है, दोष होता है, ठीक है। बाकी तो पढ़ के पता चले। माधुर्य गुण का उदाहरण कौन सा नहीं है? तो सी नंबर का नहीं है। अब कौन से हैं वो देख लेते हैं। लाली बन सरस कपोलों की आंखों में अंजन सी लगती, कुंचित अलकों सी घुंघराली मन की मरोर बनकर जगती। तो इसमें तो माधुर्य गुण है। कंकन किंकिन नुपुर धुनी सुन, कहत लखन सन राम हृदय गुण। तो इसमें भी है। देख सुदामा की दीन दशा, तो इसमें माधुर्य गुण बिल्कुल भी नहीं है। इसमें तो करुणा की हो रही है, करुणा करके करुणा, देख सुदामा की दीन दशा, करुणा करके करुणा निधि रोए, पानी परात को हाथ छुओ नहीं, नैनन के जल सौ पग धोए। इसमें नहीं है माधुर्य गुण, इसमें नहीं है। नील सरोरहु श्याम तरुण अरुण वारिज नयन, करहो सो मम उर्धाम सदा क्षीर सागर शयन। इसमें भी माधुर्य गुण है। माधुर्य का अर्थ है मधुरता। जिस गुण के कारण रचना में मधुरता उत्पन्न होती है उसको माधुर्य गुण कहते हैं। इसमें ट वर्ग तथा लंबे सामासिक प्रयोगों का, सामासिक पदों का प्रयोग नहीं किया जाता। माधुर्य गुण वैधर्वी रीति से संबंधित है। चित्त द्रवी भाव मृल्यादो माधुर्य मुच्यते, आचार्य विश्वनाथ का कथन है। भट्टतौत के अनुसार काव्य हेतु प्रतिभा की व्याख्या है। ए प्रज्ञा नव नो नव नवोन्मेषशालिनी प्रतिभा मतः। तो ये आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर 2020 के फर्स्ट पेपर में पूछा हुआ है। ये भट्टतौत की है। और बाकी को भी देख लेते हैं, बाकी किसकी है ना, इनकी पूछ ही चल, चली जाती है तो सबको इसी में देख लेते हैं। प्रज्ञा नव नो नव प्रज्ञा नव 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 नवो उन्मेषशालिनी प्रतिभा मत्ता भट्टतौत की है। अभिनव गुप्त की देख लेते हैं, अपूर्व वस्तु निर्माण क्षमा प्रज्ञा। महिम भट्ट की देख लेते हैं, क्षणम स्वरूप पोषार्थात प्रज्ञेन प्रतिभा कवय, ये भट्टतोत की हैं। आचार्य और काव्य प्रयोजन को सुमेलित नहीं है, कौन सा नहीं है? डी वाला नहीं है। सहृदयों की प्रियता और धनार्जन को काव्य का प्रयोजन किसने माना है? काव्य प्रयोजन क्या होता है? रचना का उद्देश्य क्या होता है? सहृदयों की प्रियता और धनार्जन दंडी ने माना है। आनंदवर्धन कहते हैं कि रस की निष्पत्ति और चतुर्वर्ग फल की प्राप्ति, और कुंतक कहते हैं लोक व्यवहार का ज्ञान और लोकोत्तर आनंद लाभ। विश्वनाथ ने कीर्ति व प्रीति को नहीं माना, कीर्ति व प्रीति को भोज ने माना है। यहाँ पर ये दे रखा है, आपको इसी तरीके से नोट्स के माध्यम से मैं करवा दूँगी। तो आप लोगों ने काव्य जो है काव्यशास्त्र किसी भी बुक से आप पढ़े हो, लेकिन आप ये चेक कर लीजिएगा तो ही आपको मालूम चल जाएगा कि आप किस ढंग से तैयार है या नहीं है। आप लोग बार-बार पुस्तकें पूछते रहते हैं और मैं ये कहती हूँ कि सभी अपने अपने स्तर पर बढ़िया ही लिखने का प्रयास करते हैं। गाइड की मैं बात नहीं कर रही हूँ, पुस्तकों की जो ऑथेंटिक आपकी पुस्तकें हैं, प्रमाणित पुस्तकें, लेकिन उनको पढ़कर आपको यदि उत्तर आ रहे हैं तो फिर आपने सही पढ़ा है। और उत्तर भी जब आएँगे जब आप उनको इसी तरीके के प्रैक्टिस सेट के माध्यम से सॉल्व करेंगे। ठीक है, किताब लेके बैठने का टाइम नहीं भी मिल पाता है तो कोई बात नहीं है, आप एक से दो बार इन चीज़ों को सुनेंगे फ़ोन पे तो भी आपको जो है उतना ही फल मिलेगा, उतना ही आपकी तैयारी होगी। ऐसा नहीं है कि आप दस घंटे पुस्तक लेके बैठे हैं और दूसरा आठ घंटे पढ़ रहा है। तो देखिए, स्मार्ट स्टडी का मतलब होता है कि आप पे अब सबकी परिस्थितियाँ एक सी नहीं है, सबको एक सा समय नहीं मिल पाता है, सबकी ज़िंदगी भी एक जैसी नहीं है, पारिवारिक माहौल एक जैसा नहीं है, विशेषतः बहनों के बारे में मैं बात कर रही हूँ। तो आपको जब जैसा समय मिलता है उस तरीके से आप पढ़ाई कर सकते हैं। फ़ोन इसका एक अच्छा माध्यम है। लोग कहते हैं कि फ़ोन से दूर रहना चाहिए, तो उसका वो है कि आप इधर उधर गलत चीज़ों में टाइम वेस्ट ना करें, लेकिन आपकी परीक्षा से संबंधित कोई चीज़ आपकी अगर तैयार नहीं हो रही है, ज़्यादा समय नहीं मिल रहा, तो उस टॉपिक को आप फ़ोन से तैयार कर लो। अब आप ये प्रैक्टिस सेट मेरे साथ कर रहे हो तो आपको ये तो पता चल रहा होगा ना कि कितने पे प्रश्न आपको आ रहे हैं, कितने नहीं आ रहे, तो इससे आपका अच्छा मूल्यांकन हो जाएगा। ठीक है, आरपीएससी में ही पूछा गया एक अगला जो है प्रश्न वो देख लेते हैं।
आप सभी विद्यार्थियों से मेरा करबद्ध निवेदन है कि आप सभी हिंदी बुकशाला को अवश्य सब्सक्राइब करें। आप यूपी असिस्टेंट प्रोफेसर दे रहे हो या आरपीएससी का कॉलेज लेक्चरर या भारतवर्ष से बीए एमए कुछ भी कर रहे हो, हिंदी बुकशाला पर आपके उपन्यास, नाटक, निबंध, कहानियाँ सब कुछ उपलब्ध है। और जो पूरी पूरी बुक किताबें हैं जैसे भारत भारती, ये सब मैं आपको हिंदी बुकशाला पर करवा रही हूँ, तो कृपया करके आप हिंदी बुकशाला से ज़रूर जुड़ें। काव्य हेतु कौन सा नहीं है? प्रेरणा काव्य हेतु नहीं है, ठीक है। हाँ, बाकी व्युत्पत्ति, अभ्यास और समाधि ये काव्य हेतु हैं। गुलाब राय कहते हैं कि हेतु का अभिप्राय उन साधनों से है जो कवि की काव्य रचना में सहायक होते हैं। काव्य हेतु के तीन भेद हैं, प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास। प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास। राजशेखर ने समाधि को भी माना है और राजशेखर ने प्रतिभा के दो भेद किए हैं, कार्यत्री और भावयत्री, और ये पूछे जाते हैं। आचार्य जय जयदेव ने अंगीकरोति यह काव्यम कहकर किस आचार्य के काव्य लक्षण को चुनौती दी है? मम्मट के। आचार्य जयदेव ने, ये आपका आरपीएससी वाला 2020 का पेपर है उसमें पूछे हुए हैं। आचार्य जयदेव ने अंघ करोति यह काव्यम कहकर आचार्य मम्मट के काव्य लक्षण को चुनौती दी है। आचार्य मम्मट के द्वारा दी गई काव्य की परिभाषा इस प्रकार है, तद दोषो शब्दार्थो सगुणावनलंकृति पुनः क्वापि। ऐसा शब्दार्थ जो दोष रहित एवं गुणयुक्त हो, कभी कभी अनलंकृत होने पर भी काव्य कहलाता है। इस परिभाषा में मम्मट ने शब्दार्थों के तीन विशेषण दिए हैं, अदोषो, सगुणो और अनलंकृति पुनः क्वापि, जिस पर परवर्ती आचार्य जयदेव, विश्वनाथ एवं जगन्नाथ ने आपत्ति की है। जयदेव ने चंद्रालोक नामक अलंकार ग्रंथ लिखा है और इनको चुनौती भी दी है। मम्मट ने कहीं कहीं अलंकार विहीन काव्य को भी काव्य की संज्ञा दी है। इस पर सबसे पहला प्रहार जयदेव ने किया और कहा कि ऐसा कहना उतना ही हास्यास्पद है जितना अग्नि को उष्णता से विहीन कहना। आचार्य भामह ने शब्दार्थों सहित काव्यम कहकर कविता की परिभाषा दी है। जयदेव का समय तेरहवीं सदी का उत्तरार्ध स्वीकार किया जाता है। जयदेव ने चंद्रालोक नामक अलंकार रचना की है। जयदेव साहित्य के क्षेत्र में पीयूष वर्ष तथा न्याय के क्षेत्र में पक्षधर उपाधि से प्रख्यात थे। अप्पय दीक्षित दक्षिण भारत के प्रसिद्ध शैव शैव दार्शनिक थे। इनका समय सोलहवीं सदी का उत्तरार्ध है। अप्पय दीक्षित ने वृत्तिवार्तिक चित्र मीमांसा और कुवलयानंद नामक ग्रंथ की रचना की है। और इसी के साथ मैं वीडियो को समाप्त करती हूँ। आगे हम पढ़ेंगे अगली कक्षा में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।